दोस्तों, आज 29 अक्टूबर 2022 को हिमाद्री स्पेशलिटी केमिकल लिमिटेड ने अपने क्वार्टर टू के फाइनेंशियल रिजल्ट को पब्लिश कर दिया है। तो चलिए हम लोग इस रिजल्ट को देखते हैं। ये इस कंपनी का कंसोलिडेटेड रिजल्ट है और यहाँ सारी फिगर करोड़ में बताए गए हैं except earning per share. Q two में रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस एक हज़ार उनसठ करोड़ है, जो क्यू वन में ये एक हज़ार सैंतालीस करोड़ था और प्रीवियस ईयर के क्यू टू में ये छः सौ पैंतालीस करोड़ था। रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस में ईयर ऑन ईयर चौंसठ परसेंट की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये एक परसेंट बढ़ा है, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर ये फ्लैट है। क्यू टू में टोटल इनकम एक हज़ार सड़सठ करोड़ है, जो क्यू वन में ये एक हज़ार अड़तालीस करोड़ था और प्रीवियस ईयर के क्यू टू में ये छः सौ अड़तालीस करोड़ था। तो टोटल रेवेन्यू में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर पैंसठ परसेंट की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर ये वन पॉइंट एट परसेंट बढ़ा है। क्यू टू में profit before tax and before exceptional item बहत्तर करोड़ है, जो क्यू वन में ये अड़तालीस करोड़ था और प्रीवियस ईयर के क्यू टू में ये बारह करोड़ था। तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स में ईयर ऑन ईयर चार सौ अट्ठासी परसेंट की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर ये लगभग इक्यावन परसेंट बढ़ा है। क्यू टू में पैट या नेट प्रॉफिट पैंतीस करोड़ अट्ठासी लाख है, जो क्यू वन में ये अड़तीस करोड़ छप्पन लाख था और प्रीवियस ईयर के क्यू टू में ये नौ करोड़ छत्तीस लाख था। तो पैट में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर दो सौ तिरासी परसेंट की बढ़त है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखें तो यह सात परसेंट गिरा है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि प्रॉफिट बिफोर टैक्स तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर भी बढ़ा है, लेकिन पैट में क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर गिरावट कैसे हो गई? तो इसकी वजह है एक एक्सेप्शनल लॉस। आप देखिए यहाँ कंपनी ने तीस करोड़ का एक्सेप्शनल लॉस बुक किया है, तो इसी एक्सेप्शनल लॉस की वजह से नेट प्रॉफिट गिर गया है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर इसमें गिरावट दिख रही है। अगर हम लोग इस तीस करोड़ के एक्सेप्शनल लॉस को एक्सक्लूड कर दें तो क्वार्टर टू का नेट प्रॉफिट पैंसठ करोड़ अट्ठासी लाख हो जाएगा। और अगर हम लोग इससे कंसीडर करें तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर पैट में छः सौ चार परसेंट की बढ़त होगी और क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखें तो भी ये इकहत्तर परसेंट बढ़ा मिलेगा। क्यू टू में अर्निंग पर शेयर छियासी पैसे है, जो क्यू वन में ये बिरानवे पैसे था और प्रीवियस ईयर की क्यू टू में ये बाईस पैसे था। तो ई पी एस में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर दो सौ इक्यानवे परसेंट की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये साढ़े छः परसेंट गिरा है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर इस गिरावट की वजह भी एक्सेप्शनल आइटम ही है। क्यू टू में कंसोलिडेटेड ऑपरेटिंग प्रॉफिट संतानवे करोड़ है, जो क्यू वन में इकहत्तर करोड़ साठ लाख था और प्रीवियस ईयर के क्यू टू में ये तीस करोड़ के आसपास था। तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर दो सौ अट्ठाईस परसेंट की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर भी यह छत्तीस परसेंट बढ़ा है।
और अगर हम लोग इस ऑपरेटिंग प्रॉफिट के मार्जिन को देखें तो Q2 में ये 9.17% है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये लगभग 7% था और प्रीवियस ईयर के Q2 में ये लगभग 5% था। तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में भी ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर बढ़त ही हुई है। तो दोस्तों, हम लोगों ने देख लिया इस कंपनी का revenue from operation, operating profit, profit before tax, इन सभी में ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर बढ़त हुई है। लेकिन इस कंपनी के पैट में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर तो बढ़त है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर इसमें 7% की गिरावट दिख रही है और इस गिरावट की वजह एक 30 करोड़ का एक्सेप्शनल लॉस है। और अगर हम लोग इस लॉस को हटा दें तो यहाँ नेट प्रॉफिट में क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर भी लगभग 71% की बढ़त है। और अगर हम लोग इस कंपनी के ऑपरेटिंग मार्जिन को देखें तो इसमें भी क्वार्टर ऑन क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर दोनों ही बेसिस पर बढ़त ही हुई है। तो मुझे तो इस कंपनी के रिजल्ट अच्छे ही लग रहे हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।